पुराने से पुराना सिर दर्द जड़ से ख़त्म करने का ऐसा घरेलू उपाय बता रही हूँ। ये हमारी दादी जो है ना हमेशा इस उपाय को आजमाती थी दोस्तों, और सिर का दर्द जो है ना कैसा भी पुराना हो एकदम ठीक हो जाता था। बेहद ही आसान और ऐसा घरेलू उपाय है कि हर तरह से आपको फ़ायदा देगा, आपको कोई नुकसान नहीं होने वाला है। आप अपने आप में सिर का दर्द तो ख़त्म होगा ही, खुद में भी आप एनर्जी महसूस करने लग जाएंगे दोस्तों। अगर आपको थकान, अनिद्रा या फिर कमजोरी की शिकायत है ना तो वो भी सारी आपकी दूर हो जाएगी। सिर के दर्द के साथ साथ नींद अच्छी आएगी। तो आपको क्या करना है, इस नुस्खे के लिए आपको लगेगा सेब दोस्तों, सेब फल ले लेना है, यानी एप्पल ले लेना है आपको। रोज़ाना आपको एक एप्पल लेना होगा। ऐसा नहीं है कि ये नुस्खा आपका महीनों तक चलेगा, नहीं, कुछ समय के लिए लेना है। लेकिन जिनको पुराना सिर दर्द है ना, रमा हुआ है, तो उसमें आप देखेंगे आपको जो है सौ परसेंट आराम मिलेगा। जिसको भी ये समस्या है आजमा सकते हो, खाने की चीज़ है, कोई नुकसान नहीं होने वाला है आपको। मैंने पहले भी एक नुस्खा डाला था शुरुआत में सिर दर्द का, इतना ज़्यादा कारगर था ना दोस्तों, बहुत सारे कमेंट उसके अंदर आए कि हमें इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिला है। उसमें एक आधा कमेंट जो है ना ऐसा भी था कि हमें इससे फ़ायदा नहीं हुआ। तो कई बार क्या होता है, जो चीज़ आपके शरीर को चाहिए ना ठीक करने के लिए, वो परफेक्ट अगर नहीं मिलती है ना तो कभी-कभी फ़ायदा हमें नहीं होता है। क्योंकि दर्द जो होता है ना उसके भी अलग-अलग कारण होते हैं। कभी आपको बाईबादी या गैस के कारण दर्द होता है, कभी आपको खाना जो है ना सही से नहीं पचता है, दूसरी कोई समस्या होती है, माइग्रेन होता है, तो दर्द के भी बहुत सारे कारण होते हैं दोस्तों। इसलिए आपको ये नुस्खे अपनाने चाहिए जिससे कि आपको कभी-कभी जो है ना बड़ी-बड़ी दवाइयाँ जो काम नहीं करती है ना, बड़े-बड़े नुस्खे काम नहीं करते, छोटा सा नुस्खा आपके काम का हो सकता है। तो इसलिए ये चीज़ें ऐसी रहती हैं, जो आपकी बीमारी है ना अगर उसके हिसाब से ये परफेक्ट गई ना तो ये समझिए कि आप इस समस्या से जड़ से छुटकारा पा लेंगे। तो यहाँ पे हमने सेब को लेकर सबसे पहले पानी में डालकर छोड़ दिया था, जिससे कि उसके ऊपर कोई भी केमिकल वगैरह लगाओ ना उसका इफेक्ट कम हो जाए। तो आप जब भी फ्रूट लेकर आते हैं उनको पानी में डालकर ज़रूर छोड़ें, उससे क्या है आपको इसके ज़्यादा फ़ायदे मिलेंगे दोस्तों। इसके ऊपर केमिकल रहते हैं, उनका प्रभाव कम हो जाता है। अच्छे से मसल कर धो कर लें, उसके बाद में आपको एप्पल को इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे मैंने एप्पल को थोड़े छोटे-छोटे टुकड़ों में ही कट किया है। ऐसा क्यों किया है, इससे क्या होता है जब हम खाते हैं ना, बड़े स्लाइस कट करेंगे ना तो आप बहुत जल्दी जल्दी से खाएंगे उसको बड़े-बड़े पीस लेकर, लेकिन छोटे स्लाइस कट करेंगे तो आप इसे अच्छे से चबा चबा कर खा पाएंगे, जिससे आपको पूरा पूरा फ़ायदा मिलेगा। एप्पल के स्लाइस कट करने के बाद में अगली चीज़ आपको क्या लेनी है यहाँ पे, वैसे मैं कभी भी सजेस्ट नहीं करूँगी कि आप फ्रूट के ऊपर नमक डालकर खाएं।
बिल्कुल नहीं खाना चाहिए, लेकिन यहाँ पे नुस्खे की बात है और सिर दर्द के नुस्खे की बात है ना दोस्तों, तो आपको इसमें दो चुटकी नमक डालना ही होगा इस नुस्खे के लिए। और नमक आपको कौन सा लेना है, यहाँ पे सेंधा नमक, जिसको आप व्रत में खाते हैं ना, उस नमक का इस्तेमाल करना है। पाँच दस रुपये का ले आए ना तो आपका इस नुस्खे के लिए काम हो जाएगा एक बार में। आपको बहुत ज़्यादा लाने की ज़रूरत नहीं है, अगर घर में रखा हुआ है तो अच्छी बात है। बस दो चुटकी नमक आपको इसके ऊपर डाल लेना है। नमक डालने के बाद में और आपको क्या करना है, इसको छोड़ना नहीं है, तुरंत खाना है इसको। ऐसा नहीं कि नमक डाल दिया और आपने छोड़ दिया दस पाँच मिनट, नहीं। जैसे ही इसके ऊपर नमक को आप बुरक कर डालेंगे यानी डस्ट करेंगे, वैसे ही आप तुरंत ही इसे खाना शुरू कर देंगे। खाना कब होगा आपको इसका टाइम रहेगा दोस्तों, ऐसा नहीं है कि आप इसे कभी भी खा सकते हो, नहीं। ये आपको रोज़ाना सुबह खाली पेट लेना होगा। ये समझिए कि आपको ये दो सप्ताह यानी पंद्रह दिन लगातार लेना है। ऐसा नहीं कि आज आपने खा लिया फिर छोड़ दिया, दो दिन परसों खा लिया, नहीं, लगातार पंद्रह दिन तक आपको रोज़ाना एक एप्पल मीडियम साइज़ का, बहुत बड़ा भी लेने की ज़रूरत नहीं है, मीडियम साइज़ का एप्पल ले लें। और डेली आपको सुबह फ्रेश होने के बाद, ब्रश करने के बाद में और एक एप्पल पे हल्का सा नमक डालकर बिल्कुल अच्छे से चबाकर, इतना चबाना है कि इसको पानी बना लेना है मुंह के अंदर बिल्कुल अच्छे से। दूसरी बात, आपको छिलका बिल्कुल नहीं हटाना है, चाहे आपको पसंद हो छिलका खाना या नहीं पसंद हो, लेकिन इस नुस्खे में आपको खाना ही होगा। इसी तरीके से सिर्फ आपको अच्छे से धोकर लेना है एप्पल को, बीच में जो इसका हल्का फुल्का सा निकलेगा कचरा वो हटा दें आप, और बाकी आप इसे छिलके समेत बिल्कुल अच्छे से चबाए पानी के जैसा बनाकर फिर आपको निगलना है। और लगातार पंद्रह दिन तक ये आपको आजमाना है। अच्छा, मेरे वीडियो में बहुत सारे कमेंट आते हैं जो महिलाएं माँ बनने वाली है ना कि हम ये नुस्खा अपना सकते हैं क्या, तो ये नुस्खा आप बिल्कुल अपना सकते हो, आपको भी ये बेहद फ़ायदा देगा, तो आप भी इसे अपना सकते हो। लेडीज़ और जेंट्स दोनों के लिए है ये। इसके बाद में आपको क्या करना है, जैसे आपने एक एप्पल को चबाकर खा लिया अच्छे से, उसके बाद में आपको लेना है एक गिलास दूध। बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए और ठंडा नहीं होना चाहिए, गुनगुना यानी बिल्कुल पीने के लायक, आपको गर्म ज़्यादा महसूस नहीं होना चाहिए और एकदम ठंडा भी नहीं होना चाहिए। इस तरीके का गुनगुना दूध आप इसके साथ ले सकते हो। अब बात आती है जिनको दूध सूट नहीं करता है या लेना पसंद नहीं करते हैं, जिनको बाता नहीं है, तो वो क्या करेंगे, इसकी जगह पे एक गिलास हल्का गुनगुना पानी, ठंडा पानी नहीं लेना है, नॉर्मल भी नहीं लेना है, इस नुस्खे के लिए हल्का सा गुनगुना लगेगा। आप जब एप्पल वगैरह खा लेंगे ना उसके बाद में आपको ले सकते हैं, तो दूध लें, बहुत ज़्यादा फ़ायदा देता है। और नहीं ले सकते ना तो एक गिलास गुनगुना पानी आप ज़रूर ले लें। अब इसको खाने के बाद में इसके एक या दो घंटे तक आपको कुछ भी नहीं खाना है, सिर्फ यही खाना है, ना चाय पीनी है आपको और ना दूसरी कुछ चीज़ें खानी है, सिर्फ खाली पेट खाकर इसको आप दो घंटे तक ऐसे ही रहें, उसके बाद में आप अपना जो रेगुलर खाना पीना खाते हैं वो खाएं। एक बात का ध्यान रखें, जब तक पंद्रह दिन ये नुस्खा आप अपनाएंगे ना तो इसके साथ में आप तली हुई और बहुत ज़्यादा तेल और मसालों वाली जो चीज़ें हैं ना उनको अवॉइड करना, सब्जी भी आप कम ही तीखी खाना दोस्तों, जिससे कि आपको इस नुस्खे का पूरा पूरा फ़ायदा मिले। इसके बाद में आपको ऐसा नुस्खा बता रही हूँ जिनको बहुत ज़्यादा सिर दुखता है ना, जैसे एकदम से सिर में दर्द हो जाता है कुछ भी खाने पीने से या हम बाहर से चल के आते हैं, घूम के आते हैं, तो हमें सिर दर्द जो है ना इतना ज़्यादा परेशान कर लेता है, तो तुरंत राहत पाने के लिए आपको ये नुस्खा बता रही हूँ। तो ये आप क्या देख रहे हैं, ये है हमारे पास नींबू का पेड़ दोस्तों। जिसके घर में नींबू का पेड़ लगा हो ना तो ये समझिए सिर दर्द का रामबाण इलाज है ये। जब भी कभी होता है ना तो आप आजमा कर देखना। आपको क्या करना है, नींबू के पेड़ की चार पांच पत्तियां ले लेनी है और पत्तियों को हल्का सा कूट लेना है। यहाँ पे मैं तो आपको इस तरीके से मसल कर दिखा रही हूँ, लेकिन जिसको सिर में दर्द है ना वो क्या करेगा, इसको अच्छे से कूट ले। जैसे अपना मसाला पीसने वाली जो सिलवट्टा लोढ़ी होती है उससे पीस सकते हो आप, या फिर आप अदरक कूटने की जो उखली रहती है ना उसमें भी कूट सकते हो। कूटने के बाद में और आपको क्या करना है, इसको स्मेल करना है। बस आप उसको उठा लें, किसी चम्मच में उठा लें या फिर किसी कैरी बैग में रख सकते हो और स्मेल करें। आप एक दो मिनट तक लगातार उसको स्मेल करते रहें। आप देखेंगे चाहे कितना भी भयंकर दर्द हो आपके सर का, बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आप चाहें तो उसे पानी में डालकर और पानी को उबालकर और स्टीम ले सकते हो, तुरंत राहत मिलेगी बिना दवाई के। तो दोस्तों ये था हमारा आज का सिर दर्द के लिए बेहद ही कारगर से दो नुस्खे, दोनों ही बेहद कारगर हैं, आप अपना सकते हो। वीडियो अगर आपको पसंद आता है ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।